तंद्र की अनिवार या आवश्चक प्रक्रिया है और उसमें दो पक्षर रहते हैं इसलिए स्पर्दा रहती है तो दूसरे को पीछे करने का स्वयम को आगे बढ़ाने का काम होता ही है होना ही चाहिए परंतु उसमें भी एक मर्याद आए असत्य का उप्योग नहीं करना चुने क्यों जा रहे हैं लोग संसत में जाएंगे बैटकर उपने देश को चलाएंगे सहमती बनाकर चलाएंगे हमारे आतो परंपरा सहमती बनाकर चलने की है समानो मंतर समिती समानी समानम मन सहचित्त मेशाम इस सहचित्त पर विनोबा भावे जी की टिपनी है वो कहते कि रुगवेत कारों को मानवी मन का कितना ज्ञान था यह समझ में आता है सब जगह उन्होंने समानों मंत्रह समिति समानी समानम मना लेकिन चित्त के बारे में सम नहीं कहा क्योंकि प्रत्यक व्यक्ति का चित्त मानस अलग-अलग होता ही है और इसलिए सव प्रतिशत मतों का मिलान होना सम्भव नहीं है लेकिन जब समाज में लोग अपना चित्त अलग-अलग होने के बाद भी हमको साथ ही चलना है ऐसा निश्चे करते हैं तो सहचित्त बन जाता है वास्तों में संसत क्यों है उसमें दो पक्ष क्यों है इसलिए है कि दोनों पहलू उजागर हो किसी भी सिक्के के दो पहलू रहते हैं ऐसे किसी भी प्रत्त के दो पहलू रहते हैं एक पक्षे एक पहलू का विचार करता है तो दूसरे पक्षे ने दूसरा पहलू उजागर करना है ताकि जो होना है वो पूरुन अतहाँ ठीक हो सहमती बने इसलिए सोंसत बनती है लेकिन ऐसी सहमती बनना स्पर्धा करके आये लोगों में थोड़ा कठिन भी रहता है और इसलिए हम बहुमती का आसरा लेते हैं उसके लिए इस पर्धा चलती है इस पर्धा है कोई आपस का युद्ध तो है नहीं जिस प्रकार ये बाते हुई जिस प्रकार एक दूसरे को लताड़ना हुआ जिस प्रकार प्रचार के दोरान हमारे करने से समाद में मनमुटाव बढ़ेगा दो गट बटेंगे आपस में शंका संशे उत्पन होगा इसका भी ख्याल नहीं रखा गया और विनाकारण संगजय से संगटोनों को भी उसमें खीचा गया टेकनोलोजी का सहरा करके असत्य बाते पर उसी गई नितांता असत्य क्या शास्त्र का विद्यान का विद्या का ये उप्योग है सज्जन विद्या का ये उप्योग नहीं करते विद्या विवाद आया ये खलस्य ऐसा का है विद्या विवाद आया धनम्मद आया शक्तिफ परेशाम परपीडन आया खलस्य सादोहो विपरीत मेतत ज्ञानाय दानाय चा रक्षन आया विद्या का उप्योग प्रबोधन कर करने के लिए होता है लेकिन अधुनीक विद्या टिक्नोलोजी को असत्य परःस्ती के लिए किया गया है एसे से देश कैसे चलेगा भै आक्ऴिर सब को देशे इस ही चलाना है plugging Dance with रोधी पक्षा कहते में प्रति पक्षा कहता वो विरोधी नहीं है, उसको विरोधी मादना भी नहीं चाहिए, वो प्रतिपक्ष है, वो एक पहलू उजागर कर रहा है, उसका भी विचार होना चाहिए ऐसा जब चलना है तो चुनाव लड़ने में भी एक मरियादा होती है उस मरियादा का पालन नहीं हुआ क्योंकि उसका पालन होना इसलिए आवश्चक है कि हमारे देश के सामने चुनोतिया समापतनी हुई अब सरकार बन गई वही सरकार फिर से आ गई अब ये ठीक है पिछले दस वर्षों में बहुत कुछ अच्छा हुआ है आर्थिक हमारी स्थिति आदुनिक दुनिया जिन मानकों को मानती है जिसके आदार पर आर्थिक स्थिति का मापन करती है उनको लगाए तो हमारे आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी हो रही सामरिक्स्थिती हमारी दिश्थित रूप से पहले से अधिक अच्छी है दुनिया भर में हमारी जैश की प्रतिष्ठा बढ़ी है कलाज शेत्र में, कृडा शेत्र में, ज्ञान विज्ञान के शेत्र में सामस्कृती के एक शेत्र में, हम सब लोग विश्व के सामने आगे बढ़ रहे हैं हमको धिरे धिरे मानना विश्व के प्रगत देशों ने भी शुरू किया है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम चुनोतियों से मुक्त हुए अभी उन बातों से मुक्त होकर जो चुनाव के आवेश में अतिरेक हो गया उससे मुक्त होकर हमको आने वाली बातों का विचार करना है समस्याओं से रहात लेनी है अभी हम बैठे हैं गरमी लग रही है अभी तो ठंडा हो गया लेकिन कुछ दिन पहले कितनी गरमी थी इस वर्ष हर वर्ष से बहुत अधिक गरमी हुए और सर्वत्र हुई हिल स्टेशन सुमें भी हुई बंगलूरू जैसे महानगर में जलका संकट आ गया हिमालयों के हिमालय के हिमनदियों के पिगलने के बारे में तरतरी की बाते छप रही है यह पर्यावरण का सारी दुनिया पर संकट है भारत जो संसकारों से हिए पर्यावरण का मित्र बन कर चलता है कृतजनेता पुर्वक नदियों को वरुक्षों को पहाडों को पशुओं को पक्षियों को पूशता है उनके साथ अपना संबन्द मानता है वहाँ भी यह संकट खड़ा हुआ है चोंकी विकासपत की दुरुष्टी अधुरी है उसको बदलना होगा सबको बदलना होगा लेकिन जिसके पास यह दुरुष्टी पहले से है वो भारत अपने आपको कैसे बदलता है ये देखकर दुनिया उसका आनुकरन करने वाली है, तो हमको अपना स्व के आधार पर एक विकासपत ठीक से बना ना है अबी, उस स्व का विचार करके भी बहुत सी बाते हो रही है, लेकिन हमको मूल से विचार करके दुरुष्टिकत सारी बाते बदल के करना पड़ेगा, जो काल सुसंगत है, उसको साथ लेकर दुरुष्टि वो रखकर कि वसुधहिवा कुटुमभकम और सुरुष्टि अपनी माता है, हम सुरुष्टि के विजयता नहीं है, हम सुरुष्टि के अंग है, वो माता है, उसका दोहन करना है, उसका पोशन होना चाहिए, इस पर ध जगह जगह और समाज में कलह ये नहीं चलता अब एक साल से मनिपूर शांटी की राह देख रहा है उसके पहले दस साल चांतर रहा है पुराना गन कल्चर समाप तो हो गया ऐसा लगा और अचानक जो कलह वहाँ पर उपज गया या उपज आया गया उसकी आगल में अभी तक चल रहा है तरही तरही कर रहा है कौन उस पर जान देगा प्राथमिक्ता दे के उसका विचार करना ये करता भी है समाज में कितनी बाते आ रही है बले घर की महिला एं शराब पिकर कार चलाती है और नीचे लोगों को रोंद दीती है कहां हमारी संसकार कहा गए हमारी संसकृति कहा है जो संसकृति अभी तक दुर्जेयस ही बनी है अभी भी उसको कोई नहीं जीत सकता लेकिन उस संसकृति के वाहँ हम लोग उसकी परवा रखेंगे तभी इसलिए समाज में पिड़ी दरपिड़ी चलने वाले संपूर्ण सुरुष्टि की धारणा करने वाले धर्म के संसकार जो संसकृति हमको सिखाती है उस संसकृति के पनपने का आगे की पिड़ी तक पहुँचने का प्रश्ण खड़ा हो गया है जिनों ने उसको त्याग दिया उनकी स्थिति दुनिया में अच्छी नहीं है भले ही भहुतिक वैभव होगा परिवार टूट रहे है मन में अशांती है छोटे बच्चे बंदूक लेकर अपने विद्याले के सापाटियों को गोलियों से भून डालते ऐसी परिस्थितिया आती है पिताहिन मातुर्तुव कितनी बाते है क्या हमको वैसे बनना है क्या हमको अपना परिवार पैरा नहीं है क्या अपने हमारी सगे संबनी हमारे कुछ नहीं लगते उस संस्कुति के संरक्षन का प्रश्टन है उसके लिए समाज में बात करने वाले समाज में विभिन्न कारिकम करने वाले समाज का प्रबोधन करने वाले माद्यम सबको अपने उपर सयम का बंदन एक लाना पड़ेगा और वैसा वो बंदन लाए क्योंकि आज के तंत्र में सरकार बहुत सी बाते देखती है उसके लिए भी सरकारों को प्रावधान करने पड़ेंगे बहुत काम करने पड़े है और ये काम केवल सरकारों को नहीं करने इनकी भी चर्चा हम करते हैं लेकिन केवल चर्चा करने से नहीं होता इसके लिए समाज को सिद्ध होना चाहिए वास्तों में प्रजात अंत्र में तो समाज अही राजा को बनाता है और समाज अही अपने स्थिटी को बनाता है तो समाज ने अपने आपको खड़ा करना यह पहली बात आवश्चक होती है समाज परिवर्तन से व्यवस्थाओं का परिवर्तन होता है दुनिया में सर्वत्र दुनिया का इतियाज देखिए यही हुआ है जब कोई परिवर्तन आया समाज में आया उसके कारण व्यवस्था में आया नेत्रत्व खड़ा हुआ लेकिन नेत्रत्व को समाज का प्रतिसाद मिलने के लिए समाज का परिवर्तन हुआ फ्रांसी सी राज्य करांती में फ्रांस के गरीबों का असंतोष शिकर पर पहुँच गया था इसलिए करांति की बात करने वालों के पीछे सारी जर्णता खड़ी हो गई यही रशिया में हुआ है यह खड़ा हो गया समाज में कि इससे छुटना है इससे बाहराना है अब वहां यह संस्कृति नहीं है जिसका वरनन महात्मा ने किया हमारी संतज जिनी किया इसलिए हमारे पास यही हुआ लेकिन उसकी जो अभिवेक्ति थी वो अलग प्रकार्टी वो भारती अभिवेक्ति थी डक्टर बाबा साब आम बेड़कर कहते हैं कि कोई बड़ा परिवर्तन होने के पहले समाज का एक बड़ा आध्यात्मिक जागरन होता है यह नियम है अपने देश में तो है यह शिवाजी महाराज के पहले सिक्डो वर्ष संतों ने आध्यात्मिक जागरन किया भक्ति की बुनियात देकर सारे समाज को भेज मिटा कर वर्ष अभिमान विसरल्याय आती भूल गये वर्ष अभिमान और जाती ऐसा समाज खड़ा किया तो शिवाजी महाराज ने सरच का विच्चार रखा उसके पीछे सामान ने आदमी खड़ा हुआ अपना घर गुश्ति समाल कर और उनके साथ लड़ता था इसलिए दुनिया की बलाड़्य ताकते भी उसको पराजित नहीं कर सकते यह समाज के निर्मान का काम करना है समाज में एकात्मता चाहिए समाज में संसकार चाहिए अपने समाज में और विशेश बात है कि हमारा समाज विविधताओं से भरा हुआ समाज है और यह जानावाला समाज है कि यह विविधता है मिथ्या है कुछ दिन चलती है बात में विविधता ने रिती मूल में तो हम एकई है विविधता भी हमारी एकता का आविश्कार है अभिव्यक्ति है और इसलिए उसको स्विकार करो मिल जुल कर चलो सब सही है अपने अपने मत की शरद्धा पर पक्के रहो दूसरों के मत का उनका है उत्त